दोस्तों, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन ने न्यू नोटिस रिलीज किया है, जिसके अंदर काफी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन देखने को मिल रही है। और मैं उन लोगों के बारे में बात करना चाहूंगा यहाँ पे जो लोग काफी बार ये सवाल पूछते हैं कि sir plan B UPSC civil services को प्रिपेयर करते हुए मेरा होना चाहिए या नहीं, और अगर हाँ तो फिर क्या। तो देखिए, अगर आप प्लान बी के बारे में सोचते हैं तो ये एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। ये एक इंडिकेटिव एडवर्टीजमेंट है, मैं सब डिटेल में बताऊंगा आपको कि ये क्या है और कैसे आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं और कब ये अवेलेबल होगा, उसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहली चीज तो आपकी जो नोटिफिकेशन होंगी union public public service commission की वेबसाइट पे आपको नोटिफिकेशन मिलेगी, लेकिन कब से मिलेगी वो होगा आपका सेवेंथ ऑफ मार्च 2024 से ट्वेंटी सेवेंथ मार्च 2024 तक आपकी नोटिफिकेशन होगी। किस पोस्ट के लिए नोटिफिकेशन और कितनी वैकेंसीज होंगी? वैकेंसीज हैं 323 वैकेंसीज, ठीक है। और किस चीज के लिए है? Personal assistant in employment provident fund organisation EPFO के अंदर असिस्टेंट की पोस्ट के लिए ये नोटिफिकेशन होगा। EPFO ministry of labour and employment के अंदर काम करता है। अब ये जो आपकी वैकेंसीज हैं 323 वैकेंसीज जो आपकी देखने को मिल रही हैं, इनका डिवीजन कैसे होगा, मतलब रिजर्व कैटेगरी के लिए क्या है, अनरिजर्व के लिए क्या है, उन सब के बारे में हम बात करते हैं। Unreserved category that is general category के लिए 132 पोस्ट होंगी यहाँ पे। इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लिए 32 पोस्ट रिजर्व है, ओबीसी के लिए 87 सीट रिजर्व है, एससी के लिए 48 और एसटी के लिए 24 सीट्स आर रिजर्व। अब जो आपके फिजिकली चैलेंज है उनके लिए 12 सीट रिजर्व है, ठीक है। टोटल वैकेंसी में से ये रिजर्व सीट देखने को मिल जाएंगी। अब इंपॉर्टेंट सवाल ये भी आता है कि सर इसकी जो क्वालिफिकेशन है, मतलब एज क्राइटेरिया वगैरह जो है वो क्या है और पे स्केल क्या है। देखिए, इसकी पे स्केल की अगर हम बात करते हैं तो ये level seven of the pay matrix के अंदर आता है, सेवेंथ पे कमीशन के अकॉर्डिंग। एज जो रहेगी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए वो है 30 ईयर, और उसी के तौर पे ओबीसी की एज देखी जाए तो 33 ईयर्स, 35 ईयर एज एससी और एसटी के लिए है, और अगर फिजिकली चैलेंज डिसेबल्ड के लिए बात की जाए तो एज क्राइटेरिया है 40 ईयर्स, राइट। तो ये आपका सीक्वेंस हुआ। अब सवाल ये है कि जब आप एप्लीकेशन सबमिट करेंगे तो ऑब्वियसली आपके पास एक विंडो दे दिया गया है, एक ड्यूरेशन का टाइम, एक टाइम दे दिया seventh March to twenty seventh March. तो ये तो आपके एप्लीकेशन सबमिट करने का टाइम होगा। अब अगर आप उसमें कुछ एडिट करना चाहेंगे, एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो आपकी एडिट करने के लिए जो अवेलेबिलिटी होगी वो 28 मार्च से 3 अप्रैल के बीच में रहेगी। 7 डेज का विंडो रहता है जो कि आपकी यूपीएससी सिविल सर्विसेज के अंदर भी था।
तो आपको यूपीएससी की वेबसाइट पे जाना है और वहां पे जाके आप ये बेसिकली फॉर्म फिल कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट ये है कि ये अभी एक नोटिस है, मतलब अभी एडवर्टीजमेंट अवेलेबल नहीं है। एडवर्टीजमेंट आपकी जो अवेलेबल होगी उसकी डेट होगी सेवेंथ ऑफ मार्च 2024। अब सवाल ये है कि पहले तो इसके अंदर प्रिलिमिनरी एग्जाम मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप एक पेपर हुआ करता था, तो अगर आपका सवाल ये है कि मेंस होता है या नहीं होता है, तो इसमें मेंस का कोई ऐसा पोर्शन देखने को नहीं मिलता। बट स्टिल अब यूपीएससी इसको ऑर्गेनाइज कर रहा है और यूपीएससी के पास में राइट रिजर्व है कि वो किस तरीके से ऑर्गेनाइज करेगा। तो ज्यादा डिटेल इंफॉर्मेशन हमें सेवेंथ ऑफ मार्च को जब डिटेल एप्लीकेशन आपकी आ जाएगी तो हमारे पास अवेलेबल रहेगी, तो उस टाइम पे हम एक डिटेल वीडियो डिस्कशन भी करेंगे। But yes, it is a good option. और इस नोटिस को आप Kapil Bhardwaj for you Telegram channel से डाउनलोड कर सकते हैं, मैं वहां पे इसको अपलोड कर दूंगा। Thank you very much, best wishes, thanks a lot.